आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
एनसीसी वन यूपी बटालियन द्वारा अमृत महोत्सव कार्यक्रम आयोजित किया गया। माल रोड स्थित एनसीसी यूपी बटालियन ने कार्यालय पर आयोजित कार्यक्रम में बड़ी संख्या में एनसीसी कैडेट्स ने हिस्सा लिया।
आज़ादी की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ को अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। जगह जगह कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। यूपी वन बटालियन के द्वारा भी कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम माल रोड नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा स्थित कार्यालय पर आयोजित किया गया। बड़ी संख्या में एनसीसी कैडेटों ने अमृत महोत्सव कार्यक्रम में हिस्सा लिया। एनसीसी कैडेटों ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इससे पहले प्रतिमा को साफ किया गया। इसके उपरांत यूपी वन बटालियन परिसर में अमृत महोत्सव पर कार्यक्रम आयोजित किया गया।
आज़ादी का जो अमृत महोत्सव जो चल रहा है, उसमें हमारे एनसीसी में एक बहुत लंबी चेन, एक कड़ी आई हुई है, जिसमें हमने सैकड़ों फंक्शन इस तरह के ऑर्गेनाइज करने। ये तो एक it is one of them, उनमें से एक था जो आज हमने स्टैचू क्लीनिंग किया है। और ये हमने इसीलिए चुना, आज़ादी के जो हमारे महासपूत वीर नायक माननीय नेताजी सुभाष चंद्र बोस, इनका योगदान हम और आप सब भली भांति जानते हैं, परिचित हैं कि इनका योगदान सबसे बड़ा योगदान था आज़ादी की लड़ाई में। तो इनको अब चूँकि हमारे कॉलेज के बटालियन के सामने इनका लोकेशन है और यहाँ इनकी मूर्ति स्थापित हुई है, तो हर बार हम नेताजी का ये मेंटेनेंस, रख रखाव इनकी मूर्ति का, और यहीं पे किसी भी फंक्शन की शुरुआत नेताजी से ही करते हैं। तो आज भी उसी में के तहत जो है अमृत महोत्सव में एक कड़ी है ये, तो आज हमने ये फंक्शन किया है। बच्चों से नेताजी की मूर्ति साफ सफाई और उनको श्रद्धांजलि अर्पित की है, नेताजी को आज हमने याद किया है।
अमृत महोत्सव के दौरान एनसीसी कैडेटों को बताया गया कि देश सर्वोपरि है, देश से बढ़कर कुछ नहीं है, देश मजबूती के साथ खड़ा रहे दुनिया के सामने, हमें यही सोचना है। देश की शान बरकरार रहे, हमें देश हित में काम करना है, निजी हितों को दूर रखना है। Rakesh Kanaujia, Sea News, Agra.